नमस्कार, निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम The Hindu और द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित दो लेखों पर चर्चा करेंगे, जिसके अंतर्गत पहला लेख है The Hindu में प्रकाशित as the seas come closer और दूसरा लेख है द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित वेल्थ फ्रॉम द स्टबल। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला लेख The Hindu में प्रकाशित as the seas come closer. आज का हमारा ये लेख ग्लोबल वार्मिंग के कारण समुद्र जल स्तर के बढ़ने और उसका विभिन्न देशों की तटीय आबादी पर क्या प्रभाव पड़ेगा इस पर आधारित है। साथ ही विश्व स्तर पर किस प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक मुद्दे इस समस्या के कारण पैदा होंगे और भारत को इस संबंध में कौन सी नीतियां अपनानी चाहिए, ये भी शामिल है। तो जानते हैं इसका संदर्भ क्या है। अगर ये पूछा जाए कि जलवायु परिवर्तन के कारण विश्व स्तर पर कितने लोग प्रवास करने के लिए मजबूर होंगे, तो इसका आंकड़ा 10 मिलियन से लेकर 100 मिलियन के बीच हो सकता है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन के बहुआयामी प्रभाव इस आंकड़े को सुनिश्चित रूप देने में एक कठिनाई उत्पन्न करते हैं। अर्थात वर्तमान समय में यह पता लगाना मुश्किल है कि वास्तविकता में जलवायु परिवर्तन किन-किन रूपों में लोगों को प्रभावित करेगा। अब समझते हैं कि जलवायु परिवर्तन के कारण बहुआयामी प्रभाव कैसे होगा। जलवायु परिवर्तन के कारण लोग विभिन्न कारणों से प्रवास करते हैं, जैसे सूखा, हिंसा, स्थानीय पारितंत्र का क्षरण, युद्ध या रोजगार हानि आदि समस्याएं जलवायु परिवर्तन के कारण पैदा हो सकती हैं। इसका अर्थ है कि जलवायु परिवर्तन समाज के प्रत्येक वर्ग और क्षेत्र को प्रभावित करता है। अब जानते हैं कि जलवायु परिवर्तन के कारण किस तरह समुद्र तल में बदलाव हो रहा है। जलवायु परिवर्तन के कारण समुद्र तल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका वास्तविक अनुमान लगाना कठिन कार्य है, क्योंकि गर्म पानी के विस्तार के साथ-साथ ग्लेशियर का पिघलना, भूमि का निमज्जन यानी सबमर्जेंस भी सापेक्षिक रूप से समुद्र तल वृद्धि में भूमिका निभाते हैं। इसके साथ ही ग्लेशियर के पिघलने का पता लगाने के मॉडल उतने बेहतर तरीके से विकसित नहीं किए गए जितने ग्लोबल वार्मिंग के मॉडल हैं। इसी कारण से 2050 के बाद समुद्र तल में वृद्धि के अनुमान उतने शुद्ध नहीं हैं जितने मध्य शताब्दी यानी 1950 तक हुआ करते थे, क्योंकि उस समय ग्लोबल वार्मिंग के कारण ग्लेशियर के पिघलने की घटनाएं सामने नहीं आई थी। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि यदि ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन इतनी तेजी से होता रहा तो वर्ष 2100 तक सी लेवल राइज में 2 मीटर तक की वृद्धि हो सकती है। अब जानते हैं कि समुद्र तल वृद्धि के प्रभाव क्या हो सकते हैं।
पूर्व के अध्ययनों में, जिनमें नासा के शटल रडार टोपोग्राफी मिशन यानी SRTM डाटाबेस का इस्तेमाल किया गया, जिसने सी लेवल राइज के कारण भूमि और लोगों के ऊपर पड़ने वाले वास्तविक प्रभाव को कम आंका है। नेचर कम्युनिकेशन में प्रकाशित नवीन अध्ययन के अनुसार समुद्र तल वृद्धि के कारण पूर्व अनुमानों की तुलना में कहीं अधिक प्रभाव पड़ेगा। इसका अर्थ है कि समुद्र तल वृद्धि के चलते तटीय क्षेत्रों में बाढ़, तटीय भूमि क्षेत्रों में लवणीय जल का प्रवेश, तटीय अवसंरचना का विनाश तथा समुदाय व पारिस्थितिक तंत्रों पर पड़ने वाले प्रभाव बहुत अधिक व्यापक होंगे। पूर्व के अनुमानों को देखें तो उनके अनुसार भारत में तटीय बाढ़ों के कारण पाँच मिलियन लोग वार्षिक रूप से प्रभावित होंगे, जबकि नए अनुमान के अनुसार ये आंकड़ा 36 मिलियन का है। इसी तरह बांग्लादेश में ये संख्या 5 मिलियन से बढ़कर 42 मिलियन हो गई है। वर्ष 2050 तक यदि तापमान पूर्व औद्योगिक तापमान से 2 डिग्री सेल्सियस तभी बढ़ता है, तब विश्व स्तर पर 150 मिलियन लोग पूर्ण रूप से तटीय क्षेत्रों में हाई टाइड लाइन से नीचे होंगे और वर्ष 2100 तक ये संख्या 360 मिलियन हो जाएगी। नवीन आंकड़ों के अनुसार वर्तमान में तटीय क्षेत्रों में 10 मीटर तक के उत्थान क्षेत्र यानी एलिवेशन जोन में वर्तमान में लगभग एक बिलियन लोग निवास करते हैं, जिसमें से दो बटे तीन लोग पाँच मीटर तक के उत्थान क्षेत्र में रहते हैं। अब जानते हैं कि इस प्रभाव के चलते सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देश या क्षेत्र कौन से हैं। समुद्र तल में वृद्धि के कारण तटीय क्षेत्र में रहने वाले लोग कहीं अधिक जोखिम का सामना करेंगे, जिसमें चीन, बांग्लादेश, वियतनाम, इंडोनेशिया, थाईलैंड, फिलीपींस और जापान जैसे देश प्रमुख हैं। इन तटीय क्षेत्रों में रहने वाली बहुत बड़ी जनसंख्या जलवायु परिवर्तन के प्रति संवेदनशील होगी। एशियाई देशों और नीदरलैंड के अलावा ऐसे 20 देश हैं जहां एक बटे दस हज़ार जनसंख्या वर्ष 2100 तक तटीय क्षेत्र में हाई टाइड लाइन से नीचे रहने को मजबूर होगी। अब समझते हैं कि समुद्र तल में वृद्धि के कारण आर्थिक राजनीतिक प्रभाव क्या हो सकते हैं। समुद्र तल में वृद्धि के तटीय क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था, तटीय समुदायों, अवसंरचना एवं भूमि पर नकारात्मक प्रभाव के चलते तटीय क्षेत्रों पर रहने वाले लोग अंतर्भूमि क्षेत्रों और निकटवर्ती शहरों व कस्बों की ओर प्रवास करेंगे। छोटे द्वीप क्षेत्र और देशों में जहां लोग समुद्र तल के बढ़ने के चलते अंतर्भूमि क्षेत्रों और निकटवर्ती शहर या कस्बे उपस्थित नहीं हैं, वहां लोग निकटवर्ती देशों या सीमा क्षेत्र की ओर प्रवास करेंगे, जिससे राजनीतिक स्थिरता प्रभावित होगी। अब समझते हैं कि समस्या से निपटने के लिए भारत को किस प्रकार की नीति अपनानी होगी।
तटीय क्षेत्रों में सी लेवल राइज के प्रभाव को ध्यान में रखते हुए बाढ़ अवरोधकों एवं प्राकृतिक अवरोधों का विकसित किया जाए, लेकिन तटीय क्षेत्रों को सुरक्षित करने के लिए इन इंजीनियरिंग उपायों की लागत ज़्यादा है। अगला बिंदु है, तटीय क्षेत्रों में अवसंरचना विकास पर रोक लगाई जाए और समुद्र तल वृद्धि को तटीय क्षेत्र नियोजन का हिस्सा बनाया जाए। संवेदनशील तटीय क्षेत्रों से भविष्य में होने वाले प्रवास को ध्यान में रखते हुए पहले ही योजना तैयार कर लेनी चाहिए। इसके साथ ही शहरी नियोजन नीतियों, विशेषकर मध्यम आकार वाले कस्बों को पहले से ही आने वाले प्रवासियों को ध्यान में रख के नीतियां अपनानी होंगी। भारत को विभिन्न देशों के साथ पूर्व में ही प्रवासियों को लेकर क्षेत्रीय समझौतों पर सहमति विकसित की जाए। साथ ही जलवायु परिवर्तन के गंभीर प्रभावों को ध्यान में रखते हुए प्रवास एवं पारितंत्र पर उसके प्रभाव के प्रबंधन की पूरी तैयारियां, आपसी समन्वय एवं प्रबंधन के साथ साथ संयुक्त अभ्यासों का आयोजन क्षेत्रीय देशों के साथ किया जाए। अब देखते हैं कि आज के इस मुद्दे से जुड़ा हुआ मुख्य परीक्षा प्रश्न क्या हो सकता है। जलवायु परिवर्तन के कारण समुद्र तल वृद्धि के प्रभाव को बताते हुए भविष्य में इस समस्या के प्रति भारत की रणनीतिक तैयारी की विवेचना कीजिए। आइए अब देखते हैं आज का दूसरा लेख द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित वेल्थ फ्रॉम द स्टबल। आज के इस लेख में वर्तमान समय में पराली से होने वाले प्रदूषण पर चर्चा की जाएगी। साथ ही क्या वास्तव में पराली पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है ये भी जानेंगे और पराली को संसाधन के रूप में कैसे इस्तेमाल किया जाए ये भी जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं आज का संदर्भ क्या है। कई बार परिस्थितियां हमें एक ऐसी स्थिति में ला खड़ा कर देती हैं जहां हमें चुनौतियों का सामना करना ही पड़ता है और दीर्घकालिक समाधान तक पहुंचना पड़ता है। पराली जलाने से होने वाला प्रदूषण एक ऐसे ही अभूतपूर्व संकट है। हमें इस चुनौती से निपटने के लिए केवल इसलिए कार्य करने की जरूरत नहीं क्योंकि इससे दिल्ली चोक हो रही है या एनसीआर क्षेत्र में श्वसन संबंधी बीमारियों में 50% वृद्धि हो रही है, जिसमें सीओपीडी या अस्थमा के मामले शामिल हैं, बल्कि इसलिए भी करना चाहिए क्योंकि हम मिट्टी की उर्वरता खो रहे हैं और साथ ही पंजाब और हरियाणा में कैंसर की घटनाओं में भी वृद्धि हो रही है। आइए अब देखते हैं कि दिल्ली में होने वाले वायु प्रदूषण में पराली की हिस्सेदारी कितनी है। हरियाणा और पंजाब में किसान 35 मिलियन टन पराली जलाते हैं, जो कि दिल्ली एनसीआर के वायु प्रदूषण स्तर के लिए जिम्मेदार है। एक अध्ययन में यह अनुमान लगाया गया है कि फसल अवशेष जलाने से एक सौ पचास million ton carbon dioxide, 9 million ton carbon monoxide, शून्य दशमलव दो पाँच मिलियन टन सल्फर ऑक्साइड और एक दशमलव दो आठ मिलियन टन पार्टिकुलेट मैटर निकलता है। अब जानते हैं कि इस मुद्दे की पृष्ठभूमि किस प्रकार की रही है।
हरियाणा और पंजाब में किसानों को रबी फसल की बुआई के बाद बहुत कम समय अंतराल में सर्दियों की फसल के लिए ज़मीन को तैयार करना पड़ता है। अगर वे इसमें देर करते हैं तो इन दिनों शीतकाल की अवधि कम होने के कारण उन्हें इससे काफ़ी नुकसान हो सकता है। और अगर पराली को खेत में छोड़ दिया जाता है तो दीमक जैसे कीट आगामी फसल को भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। पहले से ही एक आर्थिक रूप से अनिश्चित स्थिति में होने के कारण किसान कृषि अपशिष्ट के निपटान के लिए सबसे सस्ते विकल्प को अपनाते हैं, जो कि कृषि अपशिष्ट को जलाना है। या हमें ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि प्रदूषण संकट के बारे में एक किसान भली भांति जानता है, लेकिन हमें उसकी समस्याओं को भी जानना होगा, जैसे फसलों पे कीटों का आक्रमण, प्रतिकूल बाजारी गतिविधियां और मिट्टी की गिरती हुई उर्वरकता। अब जानते हैं कि पराली को संसाधन के रूप में कैसे बदला सकता है। कृषि एक पुनरुत्पादन प्रक्रिया है जो स्वयं का पुनर्चक्रण करती है। हमें इस प्रक्रिया में प्रत्येक उत्पाद का उपयोग करके उसे एक नए रूप में या अन्य किसी रूप में मिट्टी में वापस करने की आवश्यकता है। 35 मिलियन टन पराली से हम 21 मिलियन टन उस श्रेणी के जैविक उर्वरक प्राप्त कर सकते हैं। उत्तर पश्चिम भारत में प्रतिवर्ष जलाए जाने वाले 23 मिलियन टन पराली में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम और सल्फर की कुल मात्रा लगभग 7 लाख टन है, जिसका मूल्य 1000 करोड़ रुपए है। इसके अलावा कृषि अपशिष्ट जलने के दौरान कार्बनिक कार्बन भी नष्ट हो जाते हैं। इस तरह से पराली फसलों की पोषक आवश्यकताओं को पूरा करने और मिट्टी के स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत प्रदान करती है। ये पोषक तत्व मिट्टी में कार्सिनोजेंस के स्तर को भी कम करके पंजाब में कैंसर के खतरे को भी कम कर सकते हैं। हालांकि किसान ऐसी पहल अकेले नहीं कर सकते और इस उद्देश्य के लिए राज्य को मनरेगा की तरह पहले से मौजूद तंत्र को चरणबद्ध करने और संलग्न करने की आवश्यकता है। अब देखते हैं कि समस्या से निपटने के लिए सरकार को छत्तीसगढ़ मॉडल से क्या सीखना चाहिए। केंद्र द्वारा राज्य को मनरेगा में कृषि अपशिष्ट की कटाई और खाद बनाने जैसी गतिविधियों को शामिल करने की अनुमति देने की आवश्यकता है। ये कई राज्यों की ओर से लंबे समय से चली आ रही मांग भी है। पराली को उस श्रेणी की खाद बनाने के लिए मनरेगा के तहत गोबर और कुछ प्राकृतिक एंजाइमों के साथ मिलाया जा सकता है और उत्तर भारत में वायु प्रदूषण की समस्या से भी निपटा जा सकता है। छत्तीसगढ़ में पहले से ही गौथन की स्थापना करके इस अभिनव प्रयोग को शुरू किया गया है। गौथन एक समर्पित पाँच एकड़ का भूखंड है जो आमतौर पर प्रत्येक गांव में आयोजित किया जाता है, जहां सभी अनुपयोगी पराली को पराली दान के माध्यम से एकत्र किया जाता है और ग्रामीण युवाओं द्वारा जैविक उर्वरक में परिवर्तित किया जाता है।
इससे उन्हें जीविका भी प्राप्त होती है। छत्तीसगढ़ सरकार केवल खेत से पराली को निकटतम गौथन तक परिवहन सुविधा का समर्थन करती है। राज्य ने अब तक 2000 गौशालाओं का सफलतापूर्वक विकास कर लिया है। इस तरह से कृषि कचरे के निपटान के लिए छत्तीसगढ़ मॉडल प्रदूषण संकट का समाधान प्रस्तुत करता है। अब सर्वोच्च न्यायालय ने भी प्रदूषण संकट का संज्ञान लिया है, इसलिए इस चुनौती के लिए सर्वोत्तम संभव समाधान पेश करने का यह अनुकूलतम समय है। छत्तीसगढ़ मॉडल को नीति आयोग के समक्ष भी प्रस्तुत किया गया है। इसमें मनरेगा का उपयोग करते हुए एक भागीदारी प्रक्रिया के माध्यम से नरवा यानी पशुपालन उत्थान, गरुआ यानी मवेशी संरक्षण, घुरुवा यानी खाद और बाड़ी यानी किचन गार्डन का एक एकीकृत पुनरुत्पादन ग्रामीण विकास मॉडल यानी रीजनरेटिव रूरल डेवलपमेंट मॉडल शामिल है। इसके साथ ही पराली जलाने के संकट का मूल्यांकन करने के लिए अर्थशास्त्रियों, कृषि विशेषज्ञों, किसान प्रतिनिधियों और नौकरशाहों को मिलाकर एक समिति का गठन किया जाए और मनरेगा जैसी योजनाओं में कटाई और खाद के विस्तार की संभावनाओं का पता लगाया जाए। इस राष्ट्रीय समस्या का समाधान सामूहिक रूप से पारंपरिक ज्ञान और स्थानीय संसाधनों का इस्तेमाल करने के साथ ही प्रशासनिक समर्थन को बढ़ाकर भी किया जा सकता है। आइए अब देखते हैं आज के मुद्दे से जुड़ा हुआ मुख्य परीक्षा प्रश्न क्या हो सकता है। वर्तमान में विश्व के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में भारतीय शहरों की संख्या सबसे ज्यादा है। भारतीय शहरों में प्रदूषण की समस्या के कारण को बताते हुए इस समस्या के समाधान के लिए कुछ नवाचारी उपाय सुझाइए। हमें उम्मीद है आज का ये अंक आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में सहायक सिद्ध होगा। किसी भी प्रकार के कमेंट्स या क्वेरीज हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करें। निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।